हेलो एवरीवन, तो आज की वीडियो में रिव्यू करने वाला हूँ neutrogena की ultra sheer dry touch sunscreen का। तो ये sunscreen कैसी है, मैंने पर्सनली इसको यूज़ किया, आज की वीडियो में कंप्लीटली बताऊंगा कि आपको इसको लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बट उससे पहले इस वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दो। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। ओके, तो ये neutrogena की sunscreen आप देख सकते हो, छोटी पैकेजिंग है मेरे पास में। तो इसका मतलब ये नहीं है मैंने इसको अच्छे से यूज़ नहीं किया, अच्छे से यूज़ कर रखा है। थर्टी एम एल की क्वांटिटी आप देख सकते हो। तो ये छोटी पैकेजिंग इसलिए because मैं नई नई sunscreen ट्राई करता रहता हूँ ताकि आपको जेन्युइन रिव्यू दे सकूँ। अब इसको फ्रंट पे आपको मैं पढ़ा देता हूँ क्या कुछ मेंशन किया गया, क्या इसका वर्क रहेगा। Neutrogena ultra sheer dry touch sunblock sunscreen. अब इसका मतलब क्या है, ये आपकी स्किन पे बिल्कुल ड्राई टच देगी अगर आप इसको यूज़ करते हो तो। कुछ sunscreen के साथ क्या रहता है, आप उसको अप्लाई करते हो तो आपकी स्किन ऑयली, आपको फेस पे पता लगता है कि आपने कुछ अलग से लगाया और आपकी स्किन इरिटेट होने लग जाती है। फिर उसके बाद में एक्ने भी होने लग जाते हैं, आपके पिंपल्स वगैरह निकलने लग जाते हैं। तो इसलिए ये sunscreen ऐसा आपको फील नहीं करवाएगी। हाँ, ये चीज़ है, हल्की सी आपको लगाने के बाद ऐसा लग सकता है, जैसे ये देख सकते हो मेरी स्किन इस वे से शाइन नहीं कर रही है, आपको लग रहा होगा ऑयली है ये स्किन मेरी, बट ऐसा नहीं रहता। अगर आप sunscreen अप्लाई करोगे हल्की सी शाइनिंग आपको फेस पे देखने को मिलेगी, बट ऐसा नहीं कि लगाने के बाद ऐसा आपको लगेगा कि आपकी स्किन ऑयली और ग्रीसी सी हो रही है या कुछ भरा भरा सा आपके फेस पे लगने लग गया कि आपको लगेगा कि हाँ मेरी स्किन ज़्यादा ऑयली हो रही है, बार बार आप हैंड लगाओगे तो ऐसा आपको नहीं देखने को मिलेगा इसके साथ में। और इसमें आपको क्या देखने को मिल जाता है, जैसे कि आप यहाँ पे पढ़ सकते हो एस पी एफ फिफ्टी प्लस की प्रोटेक्शन देखने को मिल जाती है, सन प्रोटेक्शन फैक्टर, ठीक है। फिफ्टी प्लस का मीन्स है आपको नाइन्टी एट परसेंट तक प्रोटेक्शन देखने को मिल जाएगी। थर्टी एस पी एफ की भी आती है, उसमें आपको नाइन्टी सेवन या नाइन्टी सिक्स के आसपास प्रोटेक्शन रहती है। तो ऐसा कुछ नहीं रहता कि अगर आप इसमें थर्टी एस पी एफ भी लोगे या कोई अदर sunscreen में लेते हो तो उससे भी बहुत अच्छी आपको प्रोटेक्शन देखने को मिल जाती है। और इससे भी अब इसमें हंड्रेड एस पी एफ की जो sunscreen आती है उससे कुछ लोग सोचेंगे कि हमें फुल प्रोटेक्शन देखने को मिल जाएगी, ऐसा नहीं है, नाइन्टी नाइन परसेंट प्रोटेक्शन ही देखने को मिलती है उसमें भी आपको। तो उसकी कॉस्ट वगैरह काफ़ी ज़्यादा हाई हो जाती है, तो इसलिए आप फिफ्टी एस पी एफ तक की ले सकते हो, थर्टी या फिफ्टी एस पी एफ एनफ है। और इसमें आपको हीलियोप्लेक्स ब्रॉड स्पेक्ट्रम प्रोटेक्शन देखने को मिल जाती है, यूवी रेज और यूवी बी रेज से आपको प्रोटेक्ट रखेगी, यानी अल्ट्रावायलेट ए रेज से और अल्ट्रावायलेट बी रेज से आपको प्रोटेक्ट रखेगी। तो अब मैं आपको एक एक चीज़ इस पे जो मेंशन है वो एक्सप्लेन इसलिए कर रहा हूँ, इससे आपको कोई भी अदर sunscreen चूज करने में भी आसानी होगी और आपको समझ भी आ जाएगा कि हाँ इन पे जो मेंशन रहता है वो कैसे, मतलब किस वे से वर्क करती है sunscreen. अब यहाँ पे पी ए ट्रिपल प्लस की आपको प्रोटेक्शन देखने को मिल जाती है, आप देख सकते हो। तो पी ए प्रोटेक्शन कहाँ वर्क करती है, ये आपको अल्ट्रावायलेट ए रेज से प्रोटेक्ट रखती है। अब पी ए वन प्लस की प्रोटेक्शन भी आती है, उसमें आपको सम प्रोटेक्शन ही मिल पाती है, ठीक है। पी ए डबल प्लस में आपको मॉडरेट प्रोटेक्शन देखने को मिल जाती है, पी ए ट्रिपल प्लस में आपको हाई प्रोटेक्शन देखने को मिल जाती है अल्ट्रा वायलेट ए रेज के अगेंस्ट, ठीक है। और आपको इसमें जैसे कि पी ए फोर प्लस भी अगर देखने को मिले कोई sunscreen में, इसमें तो पी ए ट्रिपल प्लस है और पी ए फोर प्लस भी रहता है कुछ sunscreen में, उसमें आपको वेरी हाई मतलब प्रोटेक्शन देखने को मिल जाती है।
तो वो भी sunscreen लेना चाहो ले सकते हो। P A triple plus N F है, ये sunscreen आप ले सकते हो, काफ़ी अच्छी रहेगी, आपको यूवीए रेज से अच्छे से प्रोटेक्ट रख देगी। तो ये सब उस पर भी डिपेंड करता है आप सन में कितना ज़्यादा रहते हो, ठीक है, उसी के हिसाब से आपको ज़्यादा प्रोटेक्शन की sunscreen लेनी चाहिए। अगर आप रहते ही पाँच दस मिनट हो या घंटा ही जाते हो मुश्किल से, तो उसमें आपको ये sunscreen एनफ रहती है, ठीक है, ये बहुत अच्छी प्रोटेक्शन दे देगी, एनफ नहीं बहुत अच्छी प्रोटेक्शन दे देगी। अब जब भी आप इसको यूज़ करोगे आपकी स्किन को leave skin soft and smooth दिखाएगी, ठीक है, यहाँ पे मेंशन किया गया है। और वाटर रेजिस्टेंस भी है, जैसे कि आपके पसीना वगैरह आता है, आप लगाकर बाहर चले जाते हो, पसीना आना नॉर्मल है, थोड़ा आप sunscreen लगाते हो तो गर्मी एक तो वैसे रहती है और आप बाहर जाते हो तो थोड़ा पसीना आएगा ही आएगा। अब उससे क्या रहता है, कुछ लोगों की sunscreen वाटर रेजिस्टेंस नहीं होती, तो उससे क्या रहता है, अगर आप जैसे बाहर जा रहे हो पसीने से आपकी sunscreen उतर जाती है, तो इसके साथ ऐसा नहीं रहेगा, तब भी आपकी स्किन को प्रोटेक्ट रखेगी ये, ठीक है। पसीना आता है चाहे आप थोड़ा बहुत पूंछते रहते हो तो उससे कोई दिक्कत नहीं होने वाली, तो ये काफ़ी अच्छा रहता है। अगर आप स्विमिंग वगैरह कर रहे हो तब लगाकर मतलब स्विमिंग कर सकते हो, उसके बाद आपको रीअप्लाई कर लेनी चाहिए, टू आवर्स के बाद आपको रीअप्लाई करनी चाहिए sunscreen. ये आपकी स्किन पे बिल्कुल ऐसे लाइट फील करवाएगी, ऐसा नहीं कि आपकी स्किन बहुत भारी सी आपको अजीब सा फील होगा। ये मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बता दिया। कुछ sunscreen के साथ ये भी रहता है कि आपकी स्किन डार्क लगने लग जाती है, आप कोई भी sunscreen यूज़ करते हो तो इस sunscreen के साथ ऐसा बिल्कुल नहीं है, आप इसको यूज़ करोगे आपकी स्किन डार्क वगैरह कुछ नहीं लगने वाली। हाँ, आप बस इसको यूज़ करते रहना ताकि आपकी स्किन पे टैन ना आए। तो क्या रहता है, अगर आप sunscreen यूज़ नहीं करते तो आपकी स्किन डार्क होने लग जाती है, टैन आने लग जाता है। आप इसको फेस पे और नेक पे दोनों जगह अप्लाई कर सकते हो। ये मैंने वीडियो कर रखी है कि how to apply sunscreen in one minute और टू मिनट्स में आप sunscreen को कैसे अप्लाई कर सकते हो, तो वो वीडियो आप देख लेना। अच्छे से कवर होना चाहिए एरिया, उसी के बाद आपको अच्छे रिजल्ट्स देखने को मिलते हैं, तभी आपकी स्किन डार्क नहीं होती। अगर आपके डार्क स्पॉट्स रहते हैं या सनटैन वगैरह आ रहा है तो उसमें आपको sunscreen ज़रूर यूज़ करनी चाहिए। वैसे भी आपको sunscreen यूज़ करते रहना चाहिए, आप बाहर सन में काफ़ी ज़्यादा जाते हो तो। तो इस sunscreen की बड़ी पैकेजिंग भी आती है, वो लेना चाहो आप वो भी ले सकते हो, ये लेना चाहो ये भी ले सकते हो। अब इसके बारे में मैं आपको बता दूं मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस क्या है, मैंने इसको यूज़ किया है तो हाँ बहुत अच्छी sunscreen है। मैंने इसको कंटिन्यू अप्लाई किया था जब मैंने इसको परचेज़ किया था, अंदर तो अब इसके है नहीं क्योंकि मैंने बहुत पहले इसको यूज़ किया। ये देख सकते हो बिल्कुल एक्सपायर हो रखी है, कुछ बहुत पहले मैंने इसको यूज़ किया था, 2018 में मैंने इसको यूज़ कर रखा है। मैं आपको दिखा देता हूँ डेट वगैरह, तो ये आप देख सकते हो यहाँ पर। तो इसको मैंने 2018 में यूज़ किया था। मेरे पास है ना बहुत सी sunscreen पड़ी है, मैंने पर्सनली यूज़ किया, उसी के बाद मैं इनके रिव्यू दे रहा हूँ कि आप लोगों को चूज़ करने में आसानी हो। अगर आपकी स्किन ऑयली है तब भी आप इस sunscreen को यूज़ कर सकते हो, अगर आपकी स्किन नॉर्मल है तब भी आप इस sunscreen को यूज़ कर सकते हो। अगर किसी की ड्राई स्किन है तो इसमें अलग से भी एक sunscreen आती है, वो ड्राई स्किन वालों के लिए, वो आप यूज़ कर सकते हो। ये भी यूज़ करना चाहो कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। और एक सबसे बड़ी बात, ये sunscreen नॉन कॉमेडोजेनिक है। इसका मतलब क्या रहता है, अगर आपकी स्किन पर ब्लैक हेड्स वगैरह होते रहते हैं, वाइट हेड्स होते रहते हैं, आपके पोर्स क्लोग्ड हो जाते हैं, ऑयली स्किन के कारण पोर्स क्लोग्ड होने लग जाते हैं। इस sunscreen के साथ ऐसा नहीं होगा, आप अप्लाई करोगे कि कहीं आपके एक्ने निकलने लग जाए, आपके पोर्स क्लोग्ड होने लग जाए, वहाँ पे आपके ब्लैक हेड्स वाइट हेड्स देखने को मिल जाए, ऐसा नहीं होगा। तो बस यही था इस sunscreen का रिव्यू। I hope आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना, मुझे आपकी सपोर्ट की नीड है। उसके बाद मैं आपको बहुत अच्छी अच्छी sunscreen के रिव्यू देता रहूँगा यहाँ पे।
जो यूज़ करनी चाहिए, जो यूज़ नहीं करनी चाहिए, उनके भी रिव्यू आते रहेंगे कि हाँ ये आपको यूज़ नहीं करनी चाहिए। तो इसलिए इस वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना। बाकी आपकी कोई भी queries रहती है या आपको मेरा प्लान लेना है स्किन से रिलेटेड, हेयर से रिलेटेड, तो आप मुझे यहाँ पे मैसेज कर सकते हैं Instagram पे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।